इस वीडियो में हमारी वीडियो खास हुने वाले दोस्तों क्योंकि आज आप सभी लोगों के समने कार्ड प्रेंग प्रोग्राम जो कि हम एक मार्च से शुरू करने वाले हैं और जिसमें एक बैच में केवल दस बंदे ही जॉइन हो सकते हैं उस ट्रेनिंग की कुछ खास बाते और उसका जो विजन है उसका जो रिलक्षे है वो मैं आप सभी लोगों के सामने रखना चाहता हूं कि जो कार क्लिनिक की जो ट्रेनिंग है वो बेसिकली डाइग्नोसिस एक्ट्वल डाइग्नोसिस जो है उसको डिलिवर करने के लिए शुरू की गई है जहां पे एक टेक्नीशन को ये सिखाया जाएगा कि डाइग्नोसिस क्या होती है डायग्नोसिस का मतलब क्या होता है हम किसी का को कैसे डायग्नोस करते हुआ जखते है तो चलिए ऐसे SIMPLE PARET मेरे में आपको समझाता हूं डायग्नोसिस मतलब होता है किसी भी गाडी को चेट करना और उसके अंदर Fault का पता लगाना अभी चार टाइप के फॉल्ट होते रोज तो मेकेनिकल हम सब को पता है पाइपलाइन लीक होगी फैलिंसर चोग होगा इंजन बैग होगा टाइमिंग चैन्ट उडेगी बैल उडेगा या वाटेवर कोई साभी प्रॉब्लम आएगा प्रॉब्लम आएगा वाटेवर कुछ भी हो मेकेनिकल हम सब लोगों के लिए डाइग्मोज करना बहुत अखान है क्योंकि वह आखों से दिख रहा है फिर उसके बाद में आती है तीन शीरें जिसमें हमेशा आपको कनफ्यूशन मिलेग वाइरिंग सेंसर मोड्यूश वाइरिंग आपको भी जानते है सेंसर सीर है मोड्यूल सीर है हमेशा कोई भी प्रॉब्लम आएगा रहेगी क्या रह यार वाइरिंग में प्रॉब्लम है की सेंसर में प्रॉब्लम है की ECU में प्रॉब्लम है मेजर प्रॉब्लम है यह तुम्हें बदल बदल के देखा ना डाइग्नोसिस का मतलब यह उठा है दोस्तों कि आप गाड़ी में बिना कुछ खोले या खोल करके एक प्रॉब्लम का एक्टुरेट पता लगा ले कि हां प्रॉब्लम यही है यहां पर वायर शॉट हो गई है या यह संसर खराब हो ग तो जो इस ट्रेणिंग में है हम लोग क्या करेंगे दोस्तों कि आप लोगों को पूरा प्रैक्टिकली सारी शीज़े हम सिखाएंगे जो कि यह प्रोग्राम में शुरू करेंगे आउटो इलेक्रिसिटी, स्कैनिंग और प्रोग्रामिंग यह तीनों को आपस में मिला करके अभी auto electricity में मैं आप लोगों को एक test सिखाऊंगा जो की होगा under 30 minute test मतलब कि 30 minute के अंदर में आपने पूरी गाड़ी को चेक करना है with the using of car scanner और multimeter and sensor tester जो भी आप यूज करें 30 minute के अंदर में आपको पूरी गाड़ी की wiring, sensors और actuators और modules एक साथ चेक करने वो भी कुछ भी बाहर निकाले बिना आपको कुछ भी खोलना नहीं है बिना खोले ही आप चेक कर सकते हैं और 99.9% जो है आपका result accurate निकलेगा क्या fault या पे और कभी किसी बंदे को अगर diagnosis नहीं आती है तो उसके लिए technical support बहुत मुश्किल हो जाता है उसके लिए ACO repairing बहुत मुश्किल हो जाती है उसके लिए programming बहुत मुश्किल हो जाती है उसके लिए latest गाडियों को check करना बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि वह जो है वह fault check नहीं कर रहा है वह basically चीज़ों को बदल बदल के देख रहे है कि यहाँ भही मेरा fault इससे दूर हो जाए या इससे दूर हो जाए या ऐसे करे कि दूर हो जाए यह कब तक कि चलेगा अगर आप लोग से बैटरी वायर खोलेंगे या सेंसर वगयार का कपलर निकालेंगे या वाइन को ऐसे खोलेंगे तो आपकी गाड़ी बंद हो जाएगी उसकी कैलिब्रेशन आप जाएगी प्रोग्रामिंग आउट जाएगी अलग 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 टाइप के प्रोब्लम दाएगी बिनन निकालें जो गाड़ी है उसको कैसे डाइगनोस किया जाता है कैसे उसकी वाइरिंग चेक किया जाता है कैसे मोड्यूर की इंपुट आउटग चेक कर सकते हो और आप लोगों को रीफरेंस के तौरप में अपने पुराने यूट्योब के वीडियो देखी ह जहां पर मैंने बिना निकाले चीजों को चेक करके दिखाया एक्यूरेट 100% रिजल्ट निकाल करके दिखाया यह होगी हमारी ट्रेडिंग का पहला पार्ट के हम लोग वायरिंग सेंसर्स और मॉड्यूल जो है उसकी डाइग्नोसिस सिखेंगे प्लस सकैनर में डेतीज की मीनिग वगर्णा क्या होती है गश्के मीनिक्स क्या होती है लाइट अ क्या देता कैसे यूज्स ब्रयूमन क्या होती है एक्छोईशन थैस्ट कर्यों अचाहिए अर्ट रिजल्ट में जो भी आता है उसका मतलब क्या निकलता है कि आपने टेंकी की मोंटर स्कैनर से ओन दरी अगर वह नहीं होई तो क्या मतलब है वह गहिए तो क्या मतलब है वाटेवर प्रॉब्लम जो भी ये एक्ट्वेशन टैट्ट से कैसा पता लगाते हैं, स्पेशल फंक्शन कैसे यूज करते हैं, ओनलाइन प्रोग्रामिक कैसे यूज करते हैं, ये साला कुछ आपको बताएंगे, उसके बाद हमारा नेक्ट पार्ट है डाइग्मोर्सिस में, वो है रीड और राइट, रीड और राइट में आप लोगों को सबसे पहले इमोबिलाइजर प्रोग्रामिक सिखाई जाएगी, जो की बाया उबिडी कैसे होती है, एक पी रोम से निकाल करके डाटा को कैसे करते हैं, इमोबिलाइजर प्रोग्रामिक में सारे स्टेप्स आप लोगों को सिखाई जाएगी, उसके बाद में अगला स्टेप आता है हमारा मीटर एडजस्ट्मेंट, जिसमें हम लोग मीटर हो गया है, इपिरॉंब लेवल की मीटर हो गया है, और वाया ओगेट यह दोनुन स्टेप्स में अप लोगों को सिखाईगी, कैसे बैक करते हैं, कैसे अड्जस्ट करते हैं, सौरी, अड्जस्ट कैसे करते हैं, और साती सात में, हम लोग उसमें और read and write में क्या-क्या चीजे यूज में ले सकते हैं, और सभी प्रकार के equipment जो रहते हैं, like upa हो गया, या फिर k-tag हो गया, ktm हो गया, आपका SOFI वगरा हो गया, जितने भी प्रकार की read and write programmers होते हैं, उनका कैसे सही तरीके से use किया जाता है, वो सब अपलोड को सिखाते हैं, उसके बारी आती है हमारी read and write, which is our module, जिसमें you immobilizer off, speed unlock, करना हो गया यार एक ECM को convert करना हो गया तैय तो दोतकर सते हो या मेरे पास में जो है यह यह वेat utilizz smarter में लगाना है एलावनां में लगाना में गिखिये मैं अपने ही साफ से इसको convert कैसे यह विरा यह 17-55 का इसी वह बुढेरो कितब से मुझे इसका इसके आपके लगाने जिसमें, whatever इमोग्लाइजर उफटरना है, यह सारी इसी जिए आप लोगो पो रीडिंग्रेट प्रोग्रामर में ते जाएगी उसके बात में बारियेता है, हमारी Peanut inlet Injection System की, fuel injection system में, injectors जैसे पीजड चॉलिड घल-टर, Lev एक सब्वाएज ईवल आपके क्याशल को हैं धाड़ी में का है, ताक के अब गाड़ी में ही, शियाॉर हो सके यहां मेरे इंजेक्टर में प्रोब्लम है, मेरे हाई प्रेशर पंक में प्रोब्लम है, या मेरे सैंसर में प्रोब्लम है, या मेरे वाइलिंग में प्रोब्लम है, या मेरे मॉडूल में प्रोब्लम है, यह पुरा कंप्लीट डियाग्नोसिस का गोरता है, जसमें हम लोग ECU की इसमें क्या है वेजल गाडी में आप लोगों को आप लोगों को आपके सेटर मिल जाते हैं इंजेक्टर्स की आइसी अगेरा मिल जाए उसके ड्राइवर मिल जाए इन पावर आइसे सिस्टम आइसी एमसी वगेरा तो जिसको डाइग्नोसिस आती है उसके लिए यह ताम बहुत असान है सिंप्ली एसमडी कंपोनेंट्स जो होते हैं मॉस्टर ट्रांजेस्टर इसरेमिक कैपैसिटर वगेरा जो भी है उसकी डाइग्नोसिस बन जाए तो आप लोग जो है गाड़ी की डाइग्नोसिस से इसको रिपैर करना सीख जाएंगे और अगर आप इसी रिपैरिंग सीख रह होगे टेक्नीशन आपके पास में आगे या फिर किसी कस्टरमर भई बुल दिया कि या इसका चौते नंबर ने इंजेक्टर काम ने कर रहा है या इसमें केंप्शॉक सेंसर का कोड़ आ रहा है क्या करोगे आप मेरे गांसों कुछ नहीं कर पाओगे अगर आप लोगों को प्रॉब्लम आ रहा है कैसे डाइग्नोसिस जो एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है यह हमारी डिक्शनरी से लायब होते जा रहा है बंटा के चल रहा है स्कैनर लिया सपोर्ट ले लिया बात खतब अरे एक डिस्ट दिन तो दीजी अपने ट्रेनिंग के ल पार्टेंट के दिजिंटी दे रहे हैं क्या-कया सपोर्ट शिस्टम में गारा मिलेगा सातफे साथ में लोगों के वारिंग डिंगरां के कर सकी उप्सक्त खेया 1-2-3 पाइल स्की उनने प्र ignorant week 05 2-1 सोlectric मिलेंगा उस्यान के नीग लिए टेम साफ मैं और और online training की facility भी offline technicians को ही दी जाएंगी जिनोंने offline training ली है उनी को हम लोग online देंगे क्योंकि साल बद जो है जितनी भी video training हमारी चलेगी जितनी भी classes लगेगी वह अपनी application में उस चीज को live देख सकते हैं इस चीज की facility हमने बनाई है और आपस में एक दूसरे से बात कर सकते हैं और जितने भी लोग हम से training लेंगे उन सब का contact number, workshop address, photo अगयरा हमारी website पर mention कर सकते हैं जिससे होगा गया कि अगर किसी को हमारी service जाननी है तो भाई हो हमारी customer से बात कर ले एक बंदा जूट बोलेगा, 50 बंदे जूट बोलेगा, 100 बंदे जूट बोलेगा, 1000 तो नहीं बोलेगा जिससे हमारा criticism आओ, so दोस्तों ये मेरा छोड़ा सा training program है, अगली video में मैं आप लोगों को जो है, आप लोगों का hostel और आप लोगों की lab दिखाऊंगा, क्योंकि basically अबने क्या क्या है क्या है क्या है क्योंकि trainees के लिए hostel facility, mass facility, मतलब ठाने बेने का अंदर हम और laundry, जो है, पू आप लोगों को satisfaction ही होता है, next batches आप लोग जोइन कर सकते हैं, उसकी में training fees आप लोगों से नहीं की जाएगी, बस आप लोगों को अपने रहन एखाने का खर्च मेंटें करना है, that's it. और अगली वीडियो में जो मैं आप लोगों को दिखाने बाद है, उसमें फैसलिटी के तो मिलते दोस्तों next वीडियो में, अभी के लिए हबनाइस टे, बाइ और चेक कीजिए, कार क्लिनिक वेबसाइट और डिस्क्रिप्शन में नमबर दिया गया, उससे भी प्लीज चेक कर लिए, ठीक दोस्तों, मिलते हैं, हबनाइस टे, बाइ